पिहार के मुख्या नितीश कुमार बांका के अमरपूर प्रखंड के भदरिया गांप पहुँचे सूबे के जलसन सादन मंत्री विजय कुमार भी इस दोरान मौजूद रहे सीम को पुलिस बल की ओर से गार्ड आफ ओनर दे जाने के बाद वो चांदन नदी में मिले अवशेश को देखने पहुचे और स्थलका जायजा भी लिया इसके बाद सीम ने कहा कि अमरपूर प्रखंड का भदरिया गांउ बौध सर्कृट का हिस्सा बन सकता है यहां मिला आवशेश राजगीर से मिलता जुलता है जो करीब 2600 साल पुराना लग रहा है वही सीम के कारिक्रम को लेकर मौके पर बड़ी संख्या में लोगों की भीड भी लग गई ग्रामिनों को उम्मीद है कि अब उनके इलाके को पर्यटक के ख्षेतर में एक विशेश पहचान मिलेगी बता दे की छट पर्व के दिन ग्रामिनों ने यहां प्राचीन भावन के अवशेश देखे थे जिसके बाद इसकी सूचना सरकारी महक में कोदी गई थी और फिर पुरा तत्वी विभाग पटनाद्वारा टीम ने जार्ज किया था जिसके बाद सीम नितीश कुमार ने खुद स्थल के निरिक्षण की बात भी कही थी जिसे लेकर सीम ने भदरियागाओं का दौरा किया छट के समय ही जो यहां के लोगों को इस बात का हैसास हुआ कि इस नदी के पास ही उपर में ही उन्हों को दीखिया और उसके बाद जो इसकी ख़बर आई है और यह समाचार आप लोगों ने इसको प्रकासित भी किया और यह एतिहासिक घूमी पता चलिया फिर यहां के मान्य विधायक ने भी हमको फोन करके कहा हुआ हमने कहा यह तो एतिहासिक जगह है और यह आर्के लोजिकल साइट है इसके लिए ततकाल यहां के जो विश्यसक्य हमको भीजा जाएगा सब लोग आए स्रीबीजय कुमार चोधरी जी के नित्रितु में और उन लोगों ने जो पूरी बात को यहां देखा उसका थोड़ा जो प्रारंभिक अध्याइन किया और अध्याइन करने के बाद जो इसके बारे में जो जानकारी मुझे को दी मुझे इदनी खुशी हुई जानकारी होगी क्योंकि यहां के इलाके में लोगों को यह इस बात की जानकारी है कि यहां पर भगवान बुद्ध भी आये थे तो जैसे ही हमको इसके बारे में जानकारी मिली थी मेरे मन में एक बात आई कि कहीं यह भगवान बुद्ध के समय का तो नहीं और फिर पता चला कि 2600 साल पुरा न तो मतलब तो वही हो गया और फिर यहां कि गाओं के बारे में भी जानकारी मिल गई है तो बहुत आप समझ जो एतिहासिक बात है वह बात अब सामने आजाएगे